इस वीडियो में हम जानेंगे shirshasana करने से हमें क्या लाभ मिलते हैं। शीर्ष आसन अर्थात सर के बल किया जाने वाला आसन, इसमें सिर नीचे होता है धरती पर और अपने पैर ऊपर होते हैं, इसे कहा जाता है शीर्षासन। कौन कौन से रोग ठीक होते हैं ये भी हम जानेंगे और शीर्षासन किन लोगों को नहीं करना चाहिए ये भी हम जानेंगे और ऐसी कौन सी गलतियां हैं जिनको हमें नहीं करना है, नहीं तो हमें लाभ नहीं होगा। तो चलिए देखते हैं शीर्षासन के लाभ। आसन एक और लाभ अनेक। बालों की समस्या में अधिक फायदा होगा। असमय बाल झड़ना बंद हो जाएंगे या उनकी गति धीमी हो जाएगी। आपके बाल काले, घने व मजबूत हो जाएंगे। आपकी मेमोरी पावर बढ़ जाएगी, स्मरण शक्ति, याद रखने की शक्ति बढ़ जाएगी, भूलने की समस्या से मुक्ति मिलेगी। चेहरे की समस्या भी काफी हद तक समाप्त होती है, जैसे चेहरे पर प्राकृतिक ओज, तेज, चमकदार आभा मंडल, अर्थात आपके चेहरे पर नेचुरल ग्लो बढ़ेगा। चेहरे पर झाइयाँ, झुर्रियाँ और दाग धब्बे, pimple से भी छुटकारा पाएंगे। आंखों पर यदि चश्मा लगा है तो वो भी उतर जाएगा, आंखों की रोशनी बढ़ेगी, पेट के रोगों में भी फायदा होगा। स्वप्न दोष की समस्या में भी लाभ मिलेगा। कई गुप्त रोग, पुरुष कमजोरी में भी लाभ मिलेगा। मानसिक तनाव, मानसिक स्वास्थ्य में भी लाभ होगा। काम वासना पर नियंत्रण होगा, वीर्य वृद्धि होगी। टेस्टोस्टेरोन जो कि मेल हार्मोन्स होता है वो बढ़ता है। काम वासना पर अगर आपका नियंत्रण होगा तो वीर्य नाश कम होगा और जब वीर्य नाश नहीं होगा तो आपकी नीचे की असीमित ऊर्जा ऊपर की ओर उठेगी और आपको असीमित शक्ति का भंडार मिलेगा। वीर्य नाश को रोकने से और नीचे की ऊर्जा ऊपर ले जाने से आपको किस प्रकार की शक्ति मिलेगी, वैसी ही शक्ति जैसी स्वामी विवेकानंद को मिली, महावीर स्वामी को मिली, ओशो को मिली, गौतम बुद्ध को मिली। ये लोग जन्मे मानव के रूप में ही थे, लेकिन इन्होंने जीवन जिया महामानव के रूप में और कुछ तो भगवान भी बन गए। आज भी वर्तमान में भारतवर्ष के अंदर आपको कई ऐसे महापुरुष, महायोगी देखने के लिए मिल जाएंगे जिन्होंने वीर्यनाश को बचाकर ब्रह्मचर्य का अटूट पालन कर और yogasan, ध्यान, shirshasana कर अपने जीवन की सारी ऊर्जा को सकारात्मक रूप में ले आए और महामानव के रूप में आज विद्यमान है। आज करोड़ों लोग इनके भक्त हैं, इनको मानने वाले हैं, इनके फॉलोअर्स हैं। तो साथियों, ऐसे लोगों के फॉलोअर्स बनो, ना कि छपरी और असली लोगों के, क्योंकि ऐसे लोगों के फॉलोअर्स बनना खुद में एक अच्छी बात है, क्योंकि जैसी आपकी संगत रहेगी वैसी आपकी रंगत रहेगी।
योग, ध्यान, pranayam आपकी मानसिक शक्ति बढ़ाते हैं और शारीरिक शक्ति भी। और शारीरिक रूप से बलवान व्यक्ति भी मानसिक शक्ति के आगे झुकते हैं। आपकी फोकस पावर, ध्यान केंद्रित शक्ति भी बढ़ेगी। आपकी फोटोग्राफिक मेमोरी बढ़ेगी। ये एक ऐसी मेमोरी है जो आप एक बार पढ़ लेते हैं, सुन लेते हैं या देख लेते हैं, वो सब कुछ आपको एक ही बार में याद हो जाता है। स्वामी विवेकानंद की फोटोग्राफिक मेमोरी ही थी, वो जो भी पढ़ते थे उनको याद रह जाता था। आपका पाचन तंत्र ठीक होगा, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, इम्यून सिस्टम मजबूत होगा, आपको नींद अच्छी आएगी, चिड़चिड़ापन खत्म होगा, मन शांत होगा और बुद्धिमत्ता बढ़ेगी। बुद्धिमत्ता का अर्थ है इंटेलिजेंस। नींद अच्छी आएगी तो दिन अच्छा होगा और काम की क्वालिटी भी बढ़ेगी। बुढ़ापा देरी से आएगा, आपका मन तनाव मुक्त होगा, आपका शरीर मुरझाया हुआ, झूलता हुआ, लटकता नहीं होगा, बल्कि कड़क, मजबूत, तना हुआ होगा। सुपर पर्सन की तरह शरीर फुर्तीला होगा। स्वप्न दोष, शीघ्र पतन व धातु रोगों में फायदा होगा। पेट की मांसपेशियां मजबूत होगी, पीयूष ग्रंथि व थायराइड ग्रंथि सक्रिय होगी व साथ में अन्य ग्रंथियों पर भी इसका सकारात्मक असर होगा। Active pituitary gland and active thyroid gland. पाचन क्रिया सक्रिय होगी, आपके दृष्टि दोष दूर होंगे, आपका वजन संतुलित होगा, आपका वेट मैनेज होगा और स्टेमिना बढ़ेगा। तो आपने देखा कितने सारे लाभ हैं इस एक आसन के। आसन एक और लाभ अनेक। तो अब हम जानेंगे कौन-कौन लोग इस आसन को नहीं कर सकते हैं। तो हाई ब्लड प्रेशर वाले, नेत्र में दर्द होने वाले, हृदय की समस्या वाले, जिनका कान बहता है वो, कोई सा ऑपरेशन हुआ हो ताज़ा ताज़ा अभी वो, हर्निया वाले, भरे पेट इसको कभी नहीं करना है और स्लिप डिस्क वाले इसे ना करें। शरीर में खराब खून है तो भी नहीं करना है और मासिक धर्म में नहीं करना है। यदि आपकी गर्दन में चोट है या दर्द है तो भी उस समय नहीं करना है। चक्कर आते हैं तो उस समय नहीं करना है। गर्भावस्था की अवस्था में भी आपको नहीं करना है। अभी तक हमने इसके फायदे देखे हैं, लेकिन कुछ गलतियां ऐसी है यदि आप उनको करोगे तो इस आसन के फायदे आपको नहीं मिलेंगे। कई बार साधक व अन्य लोग कुछ समय इस आसन का प्रयोग करते हैं, yogasan करते हैं और तुरंत उनको लाभ चाहिए होता है, लेकिन तुरंत इसका लाभ नहीं मिलता। उचित आहार, यदि आप उचित आहार नहीं लेंगे, संतुलित आहार नहीं लेंगे तो आपको इसका फायदा नहीं होगा या कम होगा।
नशा, किसी भी प्रकार का नशा करने से इस आसन का लाभ नहीं होगा, लेकिन आप प्रतिदिन yogasan शीर्षासन करेंगे तो आपकी इच्छा शक्ति प्रबल व मजबूत हो जाएगी और धीरे-धीरे आपकी नशे की लत भी खत्म हो जाएगी। तनाव, stress, यदि आप किसी भी बात को लेकर तनाव में रहते हैं तो आपको किसी आसन का अधिक और जल्दी लाभ नहीं मिलेगा, क्योंकि तनाव के कारण ही आपका कार्टिसोल बैड हार्मोन्स निकलता है, जो आपको बीमार, कमजोर और बूढ़ा बना देता है। तनाव पाचन क्रिया कमजोर कर देता है, भूख न लगना और बहुत से दुष्परिणाम होते हैं तनाव के, इसलिए तनाव से हमेशा बचकर ही रहें। साथियों, आपके जीवन में कोई समस्या है तो उसका समाधान भी होगा, उस समाधान को ढूंढो। और यदि कोई समस्या है और उसका समाधान नहीं है, आपके हाथ में नहीं है, आपके नियंत्रण में नहीं है, तो फिर आपको तनाव लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, आपको stress में जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बेवजह तनाव न लें। चिंता से चतुराई घटे, दुख से घटे शरीर, कह गए दास कबीर। साथियों, बताने के लिए जानकारी बहुत है, वीडियो बड़ा हो जाएगा। आप बस इतना करें, तनाव से बचें, बुरी आदतों को कम करें, धीरे-धीरे नशे को कम करें और प्रतिदिन yogasan, pranayam, शीर्षासन करें, बहुत अधिक लाभ मिलेगा। एक महीने करके तो देखो। साथियों, यदि आप लंगोट या सपोर्टर पहनकर yogasan, शीर्षासन करेंगे तो आपको लाभ अधिक और तेजी से होंगे, क्योंकि ऊर्जा बंधी रहेगी। धीरे-धीरे करें, पहले दो मिनट करें, तीन मिनट करें, एक मिनट, इस तरह से आप समय बढ़ाते जाएं, धीरे-धीरे करें। एक साथ एक बार में ही ज़्यादा समय तक नहीं करना है, नहीं तो आपकी गर्दन दुखने लगेगी या फिर मसल्स, मांसपेशियों में कुछ तकलीफ भी हो सकती है। shirshasana करने से पहले सूक्ष्म व्यायाम करें, हल्का वार्म अप करें, गर्दन को और कंधों को घुमाएं, हाथों को घुमाएं और गर्दन को थोड़ा लचीली कर लें। उसके बाद इस आसन का प्रयास करें। सभी आसनों से पहले आपको shirshasana करना है, या फिर जब आपकी साँसें सामान्य हो और आपके शरीर का तापमान अंदर से सामान्य हो तब आपको करना है। यदि आपकी साँसें चढ़ी हुई हो या आपने पहले कसरत की हो, रनिंग की हो या फिर कोई से ऐसे आसन किए हो जिससे आपकी साँसें भरी हुई है, चढ़ी हुई है, आपका शरीर अंदर से गर्म है, तब आपको इस आसन को नहीं करना है। याद रखें, शरीर का तापमान सामान्य होना चाहिए और आपकी साँसें सामान्य होना चाहिए, तभी इस आसन को आपको करना है। इस आसन को आप कभी भी कर सकते हैं, सुबह या शाम, लेकिन आपका पेट खाली होना चाहिए। नित्य क्रियाओं से फ्री होकर ही आप इस आसन को करें, फ्रेश होने के बाद ही करें। और यदि आपने भोजन किया है तो चार पाँच घंटों के बाद ही आपको shirshasana करना है।
shirshasana करते समय आपकी सांसें सामान्य रहेगी। शीर्षासन करने का सही तरीका, कैसे करें शीर्षासन, क्या गलती ना करें, ये सब कुछ बताएंगे अगले वीडियो में। और वो वीडियो आपको आई बटन पर भी मिल जाएगा, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। साथियों, क्या आप शीर्षासन व yogasan करते हैं? आप शीर्षासन व yogasan कब से कर रहे हैं? क्या आपको कुछ लाभ हुआ है शीर्षासन करने से? और कौन-कौन आज से ही शीर्षासन व yogasan करने वाला है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बताएं। और आपको वीडियो में दिखाई गई जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करें। साथियों, एक दिन सभी को बूढ़ा होना है, सभी को ये दुनिया छोड़कर जाना है। अच्छे अच्छे योगी चले गए, लेकिन सभी योगी लंबी आयु तक जिए और निरोगी काया रखी और बाद में सभी ने समाधि ली या किसी ने अपने प्राण त्यागे, लेकिन स्वस्थ अवस्था में। yogasan आपको असमय बूढ़े होने से और बीमार होने से बचाता है, इसलिए yogasan करते रहिए, शीर्षासन करते रहिए। और ऐसी जानकारी वाले और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन घंटी दबाना ना भूलें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। हमेशा स्वस्थ रहें, सुखी रहें, प्रसन्न रहें, निरोगी रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।